Hello friends, welcome to Bashera YouTube channel. कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में जो आप लोगों को मैं बात बताने जा रहा हूँ, सऊदी अरब में जितने भी लोग हैं, गैर मुल्की लोग काम करते हैं, उन लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। हुरूप से लेकर के, यानी हुरूप लगाने से लेकर के हुरूप काटने तक का, उसके ऊपर जुर्माना या फिर कुछ और भी इसके अलावा अपडेट है। उसके साथ साथ में सऊदी अरब में कुछ ऐसे नए सिस्टम बनाए गए हैं, नया फरमान जारी हुआ है, आखिर क्या है, और भी इसके अलावा काफी सारी इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण जानकारियां हैं खासतौर से गैर मुल्की भाइयों के लिए। तो भाई वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, बिना स्किप के पूरा वीडियो देख लीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके अपने भाई का सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिएगा भाई, क्योंकि ऐसी जानकारी आपको बेसिक तौर पर इस चैनल पर हमेशा मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली अपडेट है वो है कॉन्ट्रैक्ट को लेकर के। जो लोग कंपनी वगैरह में काम करते हैं, खासतौर से कॉन्ट्रैक्ट उन्हीं का होता है। तो यहां पर उनके लिए मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स ने एक अपडेट बताया है कि अब जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो एक ही। तो ministry of human resource and social development ने इस बात को बताया है कि जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो एक साल का ही होता है। एक साल के बाद में आप जो है दूसरी जगह जो अपना फाइनल एग्जिट ले सकते हो या दूसरी जगह आप तनाजुल ले सकते हो। इसके लिए आपको फंड बोनस भी, यानी जो बेनिफिट ऑफ सर्विस होता है वो भी आपको मिलना चाहिए। आर्टिकल नंबर 84 में इस चीज को दर्शाया गया है, इस चीज के वर्कर हकदार हैं। तो अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट किसी भी तरीके से आपकी कंपनी जबरदस्ती करवाती है तो इसके लिए आप कंप्लेंट कर सकते हो। देखिए कॉन्ट्रैक्ट जो है वो स्पॉन्सर और वर्कर दोनों के रजामंदी से होता है, ठीक। आप लोग कोई ऐसी गलती मत करना, कोई चीज ये लो रिक्वेस्ट भेजो उसको एक्सेप्ट कर लो, फिर प्रॉब्लम में फंस जाते हो, फिर यार दिक्कत काफी सारी बढ़ जाती है। और इसी में दोस्तों इसी आर्टिकल नंबर चौरासी में ही बताया गया है कि अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाता है तो स्पॉन्सर जो है कर्मचारी के हर एक उस चीज का जिम्मेदार है जो उसका अधिकार है, यानी कि आपके बेनिफिट ऑफ सर्विस का, अगर आप घर जाना चाहते हो फाइनल एग्जिट का, उसका टिकट, हर एक चीज का अधिकार है आपका। आप अपने स्पॉन्सर से कहकर ले सकते हो, अगर ना दे तो इसके खिलाफ मैंने आपको तरीका बता ही दिया है। यहीं पर अगर आप पांच साल तक उसके पास काम कर लेते हो, पांच साल के बाद में आपका जो वेतन है यानी सैलरी है उसे भी जो है आधे, यानी आधी सैलरी उसको देनी चाहिए, ठीक है। तो काफी सारी बातें आप लोगों को इससे चैनल पर मिलती रहती हैं, तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी इसके अलावा बहुत सारी ऐसी जानकारियां हैं जो कि डोमेस्टिक और वर्क, जो वर्कर हैं या कंपनी में उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण। अब यहाँ पर एक अपडेट आई हुई है हुरूप को लेकर के। देखिए किसी स्पॉन्सर ने अगर किसी वर्कर को हुरूप लगा दिया तो उसको कैंसिल करने के लिए यहाँ पर ministry of human resource and social development से सवाल किया गया था कि जो मेरा वर्कर है वो फरार हो गया यानी भाग गया है, अब उसका अगर मैं हुरूप कैंसिल करता हूं तो किस तरीके से होगा और इस पर कोई फीस वगैरह है या नहीं है। तो यहां पर एक फोटो देखिएगा ministry of human resource and social development का।
इन्होंने बताया है कि इस तरीके में कोई भी मुआवजा नहीं लगाया जाता है, कोई फीस नहीं लगाई जाती है। हाँ, हुरूब के टाइम को बढ़ा दिया गया है, यानी 20 दिन के अंदर अंदर आप हुरूब को कैंसिल अपने अफसर के जरिए या तवस्सुल के जरिए कैंसिल कर सकते हो। लेकिन 20 दिन के बाद अगर होता है तो फिर इसके लिए दिक्कत है, ये ऐसे कैंसिल नहीं होगा। अब यहाँ पर काफी लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि सर अगर 20 दिन से ज्यादा हो जाए, 4 महीने 6 महीने हो जाए, 1 साल हो जाए, अगर मेरे ऊपर में हुरूब लग गया तो वो किस तरीके से कैंसिल हो सकता है। देखिए, इसका भी solution ministry of human resource and social development ने दिया है। आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। इसमें बताया गया है कि अगर आपके ऊपर में हुरूब लग चुका है, पुराना हुरूब हो चुका है, 4-6 महीने हो चुका है, 1 साल हो चुका है, तो इसके लिए आपको अपने हुरूब को कैंसिल करवाने के लिए आपको जो है मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स जाना होगा। देखिए, इसके लिए आपको हुरूब को प्रूफ करना होता है, उसको कैंसिल करवाने के लिए। उसके बाद में उस पर कुछ चार्ज होंगे जिनको आपको पे करना होगा। हुरूब आपको कट जाएगा, लेकिन प्रूफ आपको देना ही पड़ेगा क्यों हुरूब लगा था। देखिए, हुरूब वैसे तो लग नहीं सकता है कि अगर बेसिक तौर पर कहा जाए कि आपके ऊपर कोई नॉर्मली हुरूब लगा दे। क्यों? क्योंकि हुरूब लगाने के लिए मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था, हुरूब लगाने के लिए स्पॉन्सर का जो वर्कर का इकामा वैलिड होना चाहिए, उसके साथ साथ में यहाँ पर जो वर्कर है वो उसके घर पे नहीं होना चाहिए, ठीक है, यानी भागा हुआ होना चाहिए या उसके उसका फाइनल एग्जिट नहीं लगा हुआ होना चाहिए, तो ऐसी सूरत में लोग हुरूब लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपके ऊपर में कोई अदरवाइज से लगा हुआ तो उसको आपको प्रूव करना होगा, तब आप जाकर हुरूब को अपने कैंसिल करवा सकते हो और उसके बाद में नॉर्मली यानी फाइनल एग्जिट लगवाकर अपने देश जा भी सकते हो। तो दोस्तों 11 मार्च का सबको इंतजार है, क्योंकि 11 मार्च आने वाला है और 11 मार्च को शाही फरमान जारी हो चुका है। उस दिन छुट्टी भी रहेगी, लेकिन कितने दिन की रहेगी किस तरीके से अभी क्लियर नहीं बता सकता मैं। तो 11 मार्च का जो दिन है वो फ्लैग डे के रूप में मनाया जाएगा। अभी तक सऊदी अरब में एक ही दिन था जो कि मनाया जाता था देश के हित में, यानी कि नेशनल डे, तो वो भी 23 सितंबर को। लेकिन आपको यहाँ पर एक फोटो दिखा दूं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अब ऐसे तीन चीजें हो गई हैं, यानी तीन डे हो चुके हैं, तीन सेलिब्रेशन दिन हो चुके हैं, जो कि सऊदी अरब खुद साल में तीन बार मनाएंगे, जो कि आप लोगों को दो तो पता ही है, एक तो 23 सितंबर को सऊदी नेशनल डे और 22 सितंबर को, ओ सॉरी 22 जो फरवरी को वो फाउंडिंग डे जो इस बार भी मनाया गया है, और तीसरा ये हो चुका है 11 मार्च को, 11 मार्च को फ्लैग डे मनाया जाएगा। तो उम्मीद है कि इसमें काफी सारे लोगों का, यानी सरकारी लाइन में तो छुट्टी रहेगा ही रहेगा, प्राइवेट सेक्टर में भी छुट्टी रहेगा। बाकी भैया घरेलू वर्कर तो तुम काम बढ़वा लो अपना, यानी आपका काम बढ़ ही जाना है, तो भाई वर्करों, घरेलू वर्करों का इसमें ऐसा कुछ नहीं है। बाकी प्राइवेट सेक्टर में, सरकारी सेक्टर में जो लोग काम करते हैं, उम्मीद है इनका तो छुट्टी रहेगा ही रहेगा। तो I hope कि दोस्तों जानकारी आपको जरूर पसंद आए, वीडियो अच्छा, अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। आप लोग वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आप उसी सवाल को करते हैं जिस जिस सवाल का जवाब मैं वीडियो में दे चुका होता हूं, तो अच्छा नहीं लगता भाई। तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।